झूठे फूल सच्चे फूल। एक समय की बात है, एक राजा को अपने राजमहल के बगीचे में तरह-तरह के फूल लगाने का शौक हुआ। उसने तुरंत ही मंत्री को बुलाया और उसे राजमहल के बगीचे में फूलों को लगाने का हुक्म दे दिया। मंत्री ने ये हुक्म सैनिक को दिया और सैनिक ने महल के सेवक को। सेवक इधर-उधर के तमाम कामों में ये हुक्म भूल गया। इधर राजा मंत्री को हुक्म देके बहुत खुश था। उसने सोचा, मेरा जन्मदिन आने वाला है, उसमें चार पांच महीने का समय है, तब तक तो फूल के पौधे काफी बड़े हो जाएंगे और रंग बिरंगे खुशबू से भरे लाखों फूल आ जाएंगे। इसलिए चार महीने बाद उसने दूर-दूर शहरों से अपने सभी दोस्त राजाओं को अपनी जन्मदिन की दावत पर बुलाया और सोचा कि सभी को अपने बगीचे के फूलों के बीच बैठकर भोजन कराऊंगा और सभी को आश्चर्यचकित कर दूंगा। धीरे-धीरे दावत की तारीख नजदीक आ गई तो राजा ने सोचा कि एक बार मैं भी तो अपना बगीचा देखूं और वह दावत के क्या इंतजाम करवाने हैं सबको बता दूं। उसने तुरंत मंत्री को बुलाया और कहा, मंत्री जी, हमारे देश-विदेश के मित्र हमारे जन्मदिन के दिन दावत पर आ रहे हैं। अभी ही हमारे बगीचे में जाने का इंतजाम कीजिए। हम देखना चाहते हैं बगीचा कैसा है और फूलों की सुगंध कितनी दूर तक आ रही है। अब तो मंत्री घबरा गया और बोला, हाँ हाँ महाराज, क्यों नहीं। और तुरंत उस सैनिक के पास गया जिसे उसने बगीचा लगाने का राजा का हुक्म दिया था। सैनिक ये सुनते ही सेवक की तरफ दौड़ा और बोला, सेवक, बगीचा कहाँ है? अगर बगीचा ना मिला तो मैं तुम्हारा मंत्री मेरा और राजा मंत्री का सर कटवा देगा। सेवक रोने लगा और बोला, हुजूर, मैं महल के काम में भूल गया, आप ही मेरी जान बचाएं। उन तीनों ने मिलकर एक योजना बनाई और जादूगरनी कलिका को उनकी मदद करने को कहा। जादूगरनी बोली, देखो, फूल दिखाई तो देंगे पर कोई छू नहीं सकेगा। खुशबू चारों तरफ महसूस होगी पर बगीचे के बाहर कोई सूंघ नहीं सकेगा। अपने जादू से मैं बस इतना ही कर सकती हूं।
मंत्री ने चैन की सांस ली और राजा को बगीचा दिखाने ले आया। राजा बगीचे के दरवाजे पर था, पर कोई महक नहीं आ रही थी। दरवाजे के अंदर पैर रखते ही खुशी से झूम उठा। चारों तरफ रंग बिरंगे खूबसूरत फूल खिले हुए थे। फूलों की खुशबू से पूरा बगीचा महक रहा था। राजा ने खुश होकर मंत्री से कहा, मंत्री जी, आपने दिल खुश कर दिया। आपको मेरा ये हार उपहार में देता हूं। मंत्री ने हार तुरंत सैनिक को दिया और सैनिक ने सेवक को, और सेवक ने राजा का हार घबरा के वापस राजा के कमरे में रख दिया। शाम को राजा आए तो अपना हार वापस देखकर उसे शक हुआ कि आखिर मंत्री ने हार क्यों नहीं लिया। जरूर कुछ है जो मंत्री छुपा रहा है। उसने चुपचाप सैनिकों को भेज पता लगा के देखा कि बात क्या है, तो पता चला कि बगीचा झूठा है। राजा को मंत्री की बुद्धि पर बहुत हंसी आई। उसने सोचा कि मंत्री को सबक सिखाता हूं। उसने चुपके से कुछ सैनिक दूर देश में भेजे और अपने दोस्त फूल नगर की रानी से फूल लगे हुए लाखों पौधों के गमले बगीचे में मंगवा कर रखवा दिए। पूरा बगीचा पहले की तरह महकने लगा और सच्चे फूलों से भर गया। फिर राजा ने जादूगरनी को जेल भेज दिया और मंत्री से बगीचे में जाने की इच्छा जताई। मंत्री राजा को लेके बगीचे में गया, पर ये क्या, बगीचे के पास आते ही फूलों की सुंदर सुगंध से मंत्री हैरान हो गया। अंदर जाते ही चारों तरफ खिले फूलों को देख मंत्री ने सोचा, ये जादूगरनी की कृपा है। तभी राजा ने मंत्री से कुछ फूल तोड़ने को कहा। अब मंत्री डर गया, क्योंकि उसने सोचा ये फूल तो नकली हैं, कोई इन्हें छू नहीं सकता। उसने राजा से क्षमा मांगी और पूरी बात बताई। राजा ने कहा, जाओ पहले फूल तोड़ो। मंत्री फूलों के पास गया तो वे तुरंत ही उसके हाथ में आ गए। मंत्री हैरान हो गया। तब राजा ने उसे सारी बात बताई और बताया, ये सच्चा बगीचा है, और मंत्री को चेतावनी दी कि फिर उसके हुक्म का अपमान ना हो, और कहा, झूठ बोलने से अच्छा है गलती को सही ढंग से सुधारा जाए, ना कि झूठ से। और फिर धूमधाम से अपने बगीचे में अपना जन्मदिन मनाया।